दिवाली के अगले दिन कार्थिक शुक्ल पर्तिपदा को अन्यकूट उत्सव यानी गुवर्धन पर्व मनाया जाता है। गुवर्धन पर्वत की पूजा की जाती है। इंद्र को पर्षन करने के लिए इंद्र का पूजन करते थे उसमें 56 भोग लगा देते उनका पूजन क्या जाता है। इंद्र का पूजन क्यों कर रहा है। कि गाये को चारा खिलाने वाला गौवर्धन पर्वत है। जो रास्त उनको दे रहा है जहां से गाया हमारी पल रही है ताप गौवर्धन का पूजन क्यों नहीं करते हैं। तो भगवान इंद्र रुष्ट हो जाएंगे नारा जाएंगे। उन्हें कहीं नारा जो तो साग्छात हैं। जो ठीक है सबने सला करी बर्जवासुने मिलकर के गौवर्धन का पूजन प्रारम किया। तो गौवर्धन जी का जब पूजन प्रारम किया। तो भगवान किष्ण जी ने अपने आपको उस वरूप में ढाल दिया। इधर वो बालवस्ता में थे। उधर गौवर्धन बेढ़कर के वह परसाथ जो भोग लगा है वो खा रहे हैं। तो बर्ज गोपाल वासी जो हमारे जो बर्ज वासी थे जो बालक थे उन्होंने का भई कहते हैं यह तो गोवर्धन महाराज सभी परसाथ खा लेंगे तो आप भोग लगा रहे हैं जो हम चड़ा रहे हैं अभी तक क्या ऐसा हुआ आपने इंदुश्रा इंद्र ने कम भोजन परसाथ ग्रेंड कि नहीं खुआ है तो आपंड झाए तो आप बोच है तो आप बोचन करो अब इंद्र महराजी देख रहे हैं कैंट महाराज जी नेается कि पूज है मेरे अच्लश समय कर दिया जूह कोawn नहीं अब इंको दण मिलना चाहिए तो देख लिए निया आदेश दे दिया वायू को जल को आप जाओ और ऐसी भयंकर वर्षा करो आप आपर कि बर्जवासी सब डूप जाए ऐसी बर्षा होने लगी अब सब मुने का ले किस्ट आपने कहा था कि गोवर्ण का पोज़ करो इंदर नाराज हो गए और यह बर्षा हो गई अब तो डू इसने सब गवाल बालों को बोला सब लेकर के और अपनी करश्टिका की उंगली पर गोवर्ण परजी को उठा दिया एक सबता तक राज दिन वह बढ़ साथ चलती रही उसमें बर्जवासी भी आगए गोलों क्वासी भी आगए उनकी गायां वे सब उस परवत के नीचे आ लोकल 18 के लिए दहरदून से हिना आजमिक रिपोर्ट